वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to studyforcivilservices backup channel. मेरा नाम सुमेधा ग्रेरी है और हिस्ट्री के सेशन में हमने पिछले सेशन में इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो सोशल लाइफ है इसको डिस्कस करते हुए उनके एग्रीकल्चर का पार्ट डिस्कस किया था। आज हम एनिमल हस्बेंड्री से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। <laughs> तो जो हड़प्पन लोग थे, हड़प्पन पीपल थे, वो किन किन जानवरों से, किन किन एनिमल से बहुत फेमिलियर थे? वो काऊ से थे, बुल से थे, buffalo, goat, boar, dog, elephant etcetera. अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आती है जो कि नोट करने वाली है कि लायन, लायन जो, अ, एनिमल है उससे वो बिल्कुल भी फेमिलियर नहीं थे। लायन नॉट नोन, ठीक है, लायन वाज नॉट नोन, ये पूछा जा चुका है पहले पेपर में, इसलिए मैं बता रही हूँ। लायन तब जो है इंदस पीप-, अ, लोगों को पता नहीं था उसके बारे में, ठीक है। अब देखिए लिखा है but humped bull was very close to them. Hump bull बहुत क्लोज था। जब आप पढ़ेंगे तो हमने पे-, पहले भी पढ़ा है और आगे भी हम देखेंगे कि हम बुल बहुत सारी सील्स पे भी मिला है, ठीक है। बुल का जो पिक्चर है, हम बुल बहुत सारी सील्स पे भी मिला है, तो हम बुल बहुत क्लोज था उनके। The bones of horses have been found from Lothal, Kalibangan और सुरकोटदा से भी मिला एक्सेट्रा। इन सब जगहों से जो है घोड़े का जो है बोन्स मिला। Evidence of cow and camels have been found. किसके किसके एविडेंस मिले? काउ के और कैमल के, ठीक है। But the description of pottery and terracottas are not there. But उनका कोई डिस्क्रिप्शन नहीं था पॉटरी और टेराकोटा पे। काउ तो अघन्य भी थी, हमने पहले भी एंशिएंट में पढ़ा है कि, अ, जो है काउ को हम ऋग्वैदिक पीरियड से काउ कैसी जो है, कैसा एनिमल है, कैसी एनिमल है काउ, तो वो अघन्य है। ऋग्वैदिक में हमने पढ़ा था cow not to be killed animal है, उसका सेक्रीफाइस नहीं दे सकते थे, ठीक है। बट इनके बारे में हड़प्पन पीपल को तो पता था, पर इनका किसी भी तरीके का डिस्क्रिप्शन किसी भी पॉटरी या टेराकोटा मतलब कपड़ों वगैरह पे कहीं पे भी इनके बारे में डिपिक्शन नहीं की गई है, ठीक है। अब क्राफ्ट्स और इंडस्ट्री पे आ जाते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्री जो थी harappanculture में या harappancivilization में वो थी आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री। कौन सी? टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ठीक है। The business of spinning cotton and weaving cotton clothes was highly developed. क्या था? स्पिनिंग कॉटन और वीविंग कॉटन, मतलब कॉटन के कपड़े बनाना, कॉटन, कॉटन को, अ, के चरख, स्पिनिंग कॉटन क्या, कॉटन की बुनाई करना, ठीक है, वीविंग कॉटन के कपड़ों की बुनाई करना, ये सब बहुत ज़्यादा प्रचलन में था, बहुत हाई बिजनेस था। Remains of cloth painted in red colour were found in silver, silver vessel in Mohenjodaro. अब रिमेन्स ऑफ क्लोथ, कपड़ों का जो है, कपड़े का एक हिस्सा जो बचा हुआ वो जो कि लाल कलर में पेंटेड है, वो कहाँ पे मिला है? ये एक सिल्वर वेसल, एक चांदी के बर्तन में मिला है ये मोहनजोदारो में। कहाँ पे? मोहनजोदारो में ये मिला है। क्या मिला है?
रेड कलर का कॉटन का क्लोथ या फिर बचा हुआ कपड़ा रेड कलर का, ठीक है, किसमें? सिल्वर के बर्तन में, मोहनजोदारो में। Cotton cloth and cotton yarn wrapped in two copper instrument have been found in Mohenjodaro. Mohenjodaro से ही कॉटन क्लोथ या कॉटन यार्न जो कि किसमें, दो कॉपर इंस्ट्रूमेंट में, दो कांस्य के इंस्ट्रूमेंट में रखे हुए, ये भी मोहनजोदारो से ही मिले हैं, ठीक है। The piece of clay obtained from Kalibangan has got the trace of cotton cloth and from here a razor wrapped in cotton cloth has been found. अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है कि कालीबंगा से क्या मिलता है हमें, एक पीस ऑफ क्ले जो कि उस पे क्या है, कॉटन के कपड़े का थोड़ा सा ट्रेस है, और यहीं से कालीबंगा से एक रेजर मिलता है, रेजर जो कि कॉटन के कपड़े में लपेटा हुआ है, ठीक है। तो कोई भी रेजर का भी क्वेश्चन पूछा जाए, रेजर जो कि कॉटन क्लोथ में लपेटा हुआ, लपेटा मिला है वो कहाँ पे मिला, तो किस हड़प्पन साइट से मिला, तो वो आपको कालीबंगा से मिला, ठीक है। The stamp obtained from Lothal show the trace of cotton textile. Lothal पे जो स्टैम्प मिले हैं वो भी कॉटन टेक्सटाइल के जो है मिले हैं, ठीक है। Textile marks have been found on the earthen pot obtained from Alamgirpur. Alamgirpur से जो अर्थन, अ, पॉट मिला है, जो पॉट मिले हैं उनमें भी कॉटन टेक्सटाइल के जो है टेक्सटाइल मार्क थे, ठीक है। टेक्सटाइल मार्क्स उस पर लगे हुए थे उन पॉट्स पे जो कि आलमगीरपुर से मिले हैं, ठीक है। Among the items exported to Mesopotamia cotton was probably the main trading material. Mesopotamia देखिए फॉरेन ट्रेड तो थी ही, पहले प्रचलन में थी, तो मेसोपोटामिया में जो बहुत ट्रेडिंग की गई उसमें क्या था, कॉटन का एक मेजर योगदान था, ठीक है। Tin use to come from Afghanistan. अब टिन किस विदेशी जगह से आता था, तो टिन आता था आपका अफगानिस्तान से। कहाँ से आया है टिन? अफगानिस्तान से लिया जाता था, ठीक है। Evidence has also been found of brick kilns which were located outside the city. Gold and silver jewelry obtained from excavation of the ruins of the city of the Indus civilization, copper and tin utensils, tools and equipment suggest that the people of Indus civilization were aware of metal casting and lost wax casting techniques. अब जो कि ज्वेलरी मिली है सोने चांदी की, कॉपर के यूटेंसिल्स मिले हैं, टिन के बर्तन मिले हैं, कॉपर के कांस्य के बर्तन मिले हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या बताती हैं हमें? हमें ये बताती हैं कि इंडस पीपल बहुत अवेयर थे मेटल कास्टिंग। अब क्योंकि बर्तन बता, बनाना है तो मेटल को मोल्ड करना आना चाहिए, ठीक है। आपको कोई भी ज्वेलरी बनानी है तो आपको वैक्स पिघलानी आनी चाहिए, तभी तो वो जुड़ेगी ना एक दूसरे से। तो ये चीज़ हमें ये बताती है कि इंडस पीपल बहुत अच्छे से अवेयर थे मेटल कास्टिंग और लॉस्ट वैक्स कास्टिंग टेक्निक्स के, ठीक है। ये सारी चीज़ों ने बहुत अच्छे से आती थी। Goldsmiths were skilled in the manufacture of jewellery. Various types of items were made from conch, oyster and ivory. अब क्या है, जो शेल होता है ना, ऑयस्टर होता है, सीप होती है, सीपिया से बहुत सारी चीज़ें जो है बनी होती थी। Bed maker factories have been discovered from Chanhudaro और लोथल। ये हम पहले भी डिस्कस, डिस्कस कर चुके हैं कि बेड मेकिंग फैक्ट्री कहाँ पे आपकी डिस्कवर की गई है, चानूदारो और लोथल में। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रट लेन से। The peculiarity of the potteries of the Harappans was the smooth, smoothness and shine of the potteries. ठीक है, the potters wheel was very prevalent in the civilization. Potter की जो व्हील होती है ना पॉटर्स की, वो बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट थी किसमें, इंडस वैली सिविलाइजेशन में। ठीक है, यहाँ से आप, यहाँ पे आपका एनिमल हस्बेंड्री और क्राफ्ट और इंडस्ट्री इंडस पीपल की खत्म होती है। आई होप आपको सेशन अच्छे से समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो स्टूडेंट्स तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिए और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिए। Thank you so much for watching.